संभल के चंदोसी विधानसवा में सपा में टिकेट वितरन के बार चंदोसी विधानसवा से टिकेट के दाविदार रहे सतीश प्रेमी को टिकेट न मिलने से उनका दर्द सोशल मेडिया पर छलंक गया और फफख फफख कर रोते हुए अखलेश यादप के खिलाप बगावत सुलसा दे और सोशल मीडिया पर वीडियो जारी कर अखलेश यादप पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि अयाशी के साधन और मोटी रकम नहीं जुटा पाने के चलते अखलेश यादप ने उनका टिकेट काट दिया और करीब चार महीने पहले कॉंग्रेस छोड़कर स समाई पार्टी में रहके इमानदारी से काम किया लेकिन मैं चाहता था कि चंदोसी विदाज़ा चेतर के एक वार सेवा कर सकूं आपको बेटा बनके दोस्त बनके साथी बनके लेकिन जिसी पार्टी में मैं इमानदारी से रहा वहाँ पैसे की कदर थी अयाशी के संसाधनो की गदर थी मैंने जी वन बन ना तो पैसा गवाया ना यह ऐसी के संसादे निकटे किये मैं कोशिश करता रहा कि छेतर की एक वार से वह करता हूँ जिस लाएक था जैसा भी था आपका बेटा था आपका दोस्त आपका साथी था लेकिन मैं आज फेल हो गया मैंने कभी जाती और धरम को प्रात्मिक्तर नहीं दी मैंने कोशिश की कि मैं आपके दुखसुक पर साथ हो सकूँ आपको अपने दुखसुक कर साथ ही बना सकूँ लेकिन जिस उम्मीद के साथ हकले स्यादफ जी के साथ एक लवे समय समय पार्टी में रहा है वहाँ पैसे की कदर थी वहाँ साथनों की ऐसी संसाथनों कदर थी लेकिन मैं यस उम्मीद के साथ आपसे ये अपनी किसमत को कोशते वे कि आज मेरे पास आप छेत्र के बज्रों के अलावा नौजान साथियों के अलावा कोई नहीं है ना मा ना बाप लेकिन यह उम्मी जरूर करता हूं कि आप मेरे साथ खड़े रहोगे मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा मैं आज चनोसी से लखनों से चनोसी वापिस लोट रहा हूं लेकिन आप ये विश्वास रखना और कि आपका साथ ही आपका बेटा, आपका बाई, आपका सद्धिश पर मैं आपके साथ है कोशिश करेगा कि आपके साथ दुख सुख में खड़ा रहे मुझे माफ कर दे ना कि मुझे दवाव नहों कि अनरूप नहीं उतर सका हाँ राजजितिक रूप से फेल हुआ हूँ क्योंकि मैं इमानदार था मैंने बेबानी जीवन मनें की किसी भी तरह की लेकिन आपका भाई आपका बेटा आपके साथ रहेगा कोशिश करेगा यह मेरा यकीन करने वही नेता जी का वीडियो सोचिल मीडिया पर वायरल होने के बाद आज सपा समर्थकों ने मीटिंग कर सपा अध्यक्ष अकलेश यादब से टिकेट पर पुनर विचार करने की मांग की है संभल से जनित ताइम्स के लिए सरफराज अंसारी की रिपोर्ट